नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. जो स्टेट वाइज जो सोलर पॉलिसी या Renewable Energy पॉलिसीज़ के सीरीज में आज जो हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं वो है Odisha Renewable Energy Policy 2022। इस पॉलिसीज़ के अंदर है क्या चीज़, उसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। और उसको डिटेल में डिस्कस करने से पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि उड़ीसा में Renewable Energy के क्या स्टेटस है, क्या पोजीशन है। और ये जो डेटा है basically Ministry of New and Renewable Energy की वेबसाइट से लिया गया है, जो कि थर्टी फर्स्ट जनवरी 2023 तक अपडेटेड है। तो अगर हम लोग उड़ीसा की बात करें तो टोटल जो इंस्टॉल कैपेसिटी है उड़ीसा में वो 627.67 मेगावाट है। और इसको अगर हम लोग बाइफर्केट करते हैं तो स्मॉल हाइड्रो जो है 115.63 मेगावाट, बायो जो है 59.22 मेगावाट और सोलर जो है 452.82 मेगावाट है। बेसिकली इसमें जो है लार्ज हाइड्रो को इंक्लूड नहीं किया गया है, क्योंकि जो mnre जो है स्मॉल हाइड्रो प्लांट को ही अपडेट करता है। Small hydro plant basically less than 25 megawatt जो कैपेसिटी स्मॉल हाइड्रो प्लांट की कैटेगरी में आती है, और मोर देन 25 मेगावाट जो कैपेसिटी वो लार्ज हाइड्रो प्लांट की कैटेगरी में आती है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ पावर जो उसको अपडेट करता है। हालांकि जो लार्ज हाइड्रो प्लांट है वो भी अब Renewable Energy का पार्ट माना गया है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने जो ऑलरेडी इसको नोटिफाई कर रखा है। इसकी जो कैपेसिटी, अगर लार्ज हाइड्रो कैपेसिटी हम लोग बात करें उड़ीसा में तो अराउंड 2000 मेगावाट के आसपास है, अगर आगे इसमें डिटेल में दिया हुआ है। और अगर हम लोग सोलर पार्क की बात करें तो उड़ीसा में दो सोलर पार्क भी डेवलप किया जा रहा है। सोलर पार्क इन उड़ीसा इसका नाम ही है, 40 मेगावाट, और एक फ्लोटिंग सोलर पार्क 100 मेगावाट। तो टोटल जो है दो सोलर पार्क है जिसकी क्यूमुलेटिव कैपेसिटी 140 मेगावाट है। और ये जो डेटा है mnre की जो एनुअल रिपोर्ट है वहाँ से लिया गया है। अगर हम लोग उड़ीसा में सोलर पोटेंशियल की बात करें तो टोटल जो है 25.78 गीगावाट पीक जो है सोलर पोटेंशियल है। अगर पॉलिसी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो देख सकते हैं आप पॉलिसी जो है इसमें सेक्शन वाइज डिवाइड किया गया है, section A to section G तक इसमें डिवाइड किया गया है, जिसमें कि सेक्शन ए में इंट्रोडक्शन बोला गया है, जिसमें कि vision, objective, legal framework, policy period, scope of policy, project facilitation, definition, ये सब सेक्शन ए में दिया गया है। सेक्शन बी जो है general framework for identification and award of all R E projects, जिसमें कि mode of implementation of R E projects, project allotment, section of developer, selection of developers, exemption and incentives, land, इन सब चीज़ों के बारे में बताया गया है। सेक्शन सी जो है बेसिकली स्पेसिफिक जो टेक्नोलॉजीज हैं आर ई टेक्नोलॉजी, उसके बारे में डिटेल में डिस्कस किया गया है, जैसे कि large hydro, pump storage hydro, small hydro, floating solar, solar, wind, biomass, waste to energy, green hydrogen, green ammonia, banking, इसके में डिस्कस किया गया। सेक्शन डी जो है fee and charges, section G E है other policy measures to promote innovation and R E adoption, section F जो है आरपीओ पे रिन्यूअल परचेज ऑब्लिगेशन, और सेक्शन जी जो है पॉलिसी एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर है। तो इन सब सारे जितने सारे पॉइंट्स इसमें डिस्कस किए गए हैं, सारे इंडिविजुअल पॉइंट्स एक एक करके तो नहीं किया कि काफ़ी बड़ा लंबा वीडियो बन जाता, और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो बहुत ज़्यादा रिलेवेंट भी नहीं रहती हैं, तो सब सबको समराइज़ करके आगे आ, मैंने डिटेल में बनाया है। अब हम बात करते हैं पॉलिसी पीरियड की। ये जो पॉलिसी जो है थर्टीएथ नवंबर 2022 को इशू किया गया था, और इसकी जो वैलिडिटी है पॉलिसी की ये thirty first March twenty twenty, twenty thirty तक वैलिड है बेसिकली।
तो आप देख सकते हैं बेसिकली अप्रॉक्सीमेटली जो है सात साल आठ साल का पीरियड है ये। और इसमें ये भी कंडीशन लगाई गई कि कोई पॉलिसी जब तक नई नहीं आती तब तक ये पॉलिसी वैलिड रहेगी। स्कोप ऑफ पॉलिसी का मतलब आप देख ही सकते हैं जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है अभी जो पॉलिसी में है, इसमें सारे आर ई प्रोजेक्ट्स जो हैं ये पॉलिसी में कवर्ड हैं, इसलिए इसको Odisha Renewable Energy Policy का नाम दिया गया है। अब हम बात करते हैं इस पॉलिसी में क्या-क्या एग्जाम्पन्स और इंसेंटिव प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो अगर एग्जाम्पशन और इंसेंटिव कैटेगरी की बात करें तो इसमें सबसे पहले इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी आता है, जिसमें कि 50 पैसा पर यूनिट जो है एग्जेम्प्ट किया जाएगा कैप्टिव और ओपन एक्सेस अगर कंज्यूमर है, अगर वो आर ई प्रोजेक्ट से कंजम्पशन, अगर बेसिकली क्या होता है कैप्टिव और ओपन एक्सेस कंज्यूमर जो है, अगर आप आर ई से ले रहे हैं पावर तो उस केस में आपको फिफ्टी पैसा पर यूनिट का एग्जम्पशन दिया जाएगा इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी पर, और ये पाँच साल पंद्रह फिफ्टीन ईयर्स के लिए वैलिड रहेगा। इसमें एक और कंडीशन लगाई गई कि अगर प्रोजेक्ट जो है बेसिकली थर्टीएथ मार्च 2026 से पहले कमीशन हो जाता है, उस केस में पाँच साल और आपको मिल जाएगा, तो मतलब बीस साल के लिए आपको इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी का कंजम्पशन मिल जाएगा। एनर्जी स्टोरेज प्रोजेक्ट्स में भी अगर आप जो एनर्जी स्टोरेज प्रोजेक्ट्स है अगर वहाँ से आप पावर ले रहे हैं और वो पावर जो है सोलर से चार्ज की जा रही है या रिन्यूएबल एनर्जी से चार्ज की जा रही है, तो उस केस में भी जो है इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी जो है एग्जाम्प्ट रहेगी फिफ्टी पैसा पर यूनिट के लिए पंद्रह साल के लिए। क्रॉस सब्सिडी सरचार्ज, बेसिकली कोई ओपन एक्सेस कंज्यूमर होता है तो उसके ऊपर क्रॉस सब्सिडी सरचार्ज लगता है। तो इसमें बोला गया कि अगर आप रिन्यूएबल एनर्जी जो है ओपन एक्सेस के थ्रू ले रहे हैं तो उस केस में आपको फिफ्टी परसेंट एग्जाम्प्ट दिया जाएगा क्रॉस सब्सिडी सरचार्ज में, और पंद्रह साल के लिए दिया जाएगा ये। सेम ऐसे ही state transmission utility S T U charges, अगर आप ओपन एक्सेस के थ्रू कोई प्रोजेक्ट्स ले रहे हैं तो उसमें एस टी यू चार्जेस भी लगते हैं। और एस टी यू चार्जेस में ये बोला गया कि अगर कैप्टिव और ओपन एक्सेस कंज्यूमर है तो उसमें ट्वेंटी पैसा पर यूनिट, ये जो है सारी कंडीशंस रिन्यूएबल एनर्जी पे ही अप्लीकेबल है कि अगर आप आर ई पावर सोर्स कर रहे हैं ओपन एक्सेस के थ्रू, उस केस में जो आपको एस टी यू चार्जेस जो एप्लीकेबल होगा उसमें ट्वेंटी पैसा पर यूनिट का आपको एग्जाम्पशन मिलेगा। इसमें भी यही है कि पंद्रह साल के लिए एग्जाम्पशन मिलेगा, और अगर आप same condition thirtieth March twenty twenty six से पहले का प्रोजेक्ट अगर है तो उस केस में आपको पाँच साल और मिल जाएगा, मतलब टोटल ट्वेंटी ईयर्स का पीरियड मिल जाएगा आपको एस टी यू चार्जेस का बेनिफिट। व्हीलिंग चार्जेस सेम वही है, ट्वेंटी फाइव परसेंट एग्जाम्पशन है आपका व्हीलिंग चार्जेस पंद्रह साल के लिए। और स्टैम्प ड्यूटी जो है, stamp duty and purchase of land और लीज पे भी आप लेते हैं उस केस में कोई भी आपको स्टैम्प ड्यूटी नहीं देना पड़ेगा। लैंड कन्वर्जन चार्जेस जो होता है, जो कि अगर मान लीजिए एग्रीकल्चर से नॉन एग्रीकल्चर में अगर लैंड कन्वर् वहाँ भी चार्जेस लगता है तो वहाँ भी आपको वेव्ड ऑफ है। और रजिस्ट्रेशन चार्जेस, ये सारे जो है आर ई प्रोजेक्ट्स के लिए सारे वेव्ड ऑफ हैं। ग्रांट ऑफ कनेक्टिविटी, अगर कोई भी आप सोलर प्रोजेक्ट्स लगाते हैं, आर ई प्रोजेक्ट्स लगाते हैं तो उसके लिए कनेक्टिविटी अप्लाई करना पड़ता है। तो इसमें बोला गया है कि बाई जो ओ पी टी सी एल है, Odisha power transmission company limited है, आपको प्रीफरेबली फिफ्टीन डेज के अंदर आपको कनेक्टिविटी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। इसके अलावा कोई आप आर ई प्रोजेक्ट्स लगाते हैं तो उसमें स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से भी आपको क्लियरेंसेस लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आर ई प्रोजेक्ट्स के लिए, एक्सेप्ट जो है, एक्सेप्ट कौन सा हाइड्रो प्लांट लगाते हैं, हाइड्रो प्लांट चूँकि सेंसिटिव होता है इसलिए इस केस में आपको लेना पड़ेगा। पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट जो है उसके लिए लेना पड़ेगा, बायोमास और वेस्ट टू एनर्जी के लिए आपको क्लियरेंसेस लेने पड़ेंगे।
लैंड है, लैंड के बारे में बोला गया है कि land will made will be made available at pre specified rate, मतलब रेट पहले से डिफाइन किया जाएगा। मान लीजिए कोई अगर आरई प्रोजेक्ट डेवलप करना चाहता है स्टेट्स में या सोलर पार्क डेवलप करना चाहता है, तो जो रेवेन्यू लैंड है या जो भी लैंड होगी आपको वो पहले से डिसाइड रहेगी कि आपको किस रेट पर आपको लैंड परचेस करना है या लीज पे देना है। अगर एग्रीकल्चरल लैंड से नॉन एग्रीकल्चरल लैंड में अगर कन्वर्जन करना है तो उसको डीम्ड कन्वर्जन माना जाएगा आरई प्रोजेक्ट्स के लिए। और जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि स्टैम्प ड्यूटी जो है कोई चार्जेज नहीं लगेगा, कन्वर्जन का कोई चार्जेज नहीं लगेगा, रजिस्ट्रेशन के लिए कोई चार्जेज नहीं लगेगा। Exemption for selling of land holdings पर भी आपको एग्जाम एग्जाम्पशंस हैं। अब स्पेसिफिक टेक्नोलॉजी, ये जो चूँकि आरई पॉलिसी है तो इसमें सारी स्पेसिफिक टेक्नोलॉजी इंडिविजुअल वाइज भी बात की गई है। तो हम लार्ज हाइड्रो की बात करें तो उड़ीसा में जो टोटल पोटेंशियल है लार्ज हाइड्रो का वो 3314 मेगावाट का है, एस्टिमेटेड पोटेंशियल है। जो एज ऑन डेट जो है अभी सिक्स प्लांट्स जो है अभी ऑपरेटिंग है of the cumulative capacity 2099 megawatt. तो मतलब ये है कि 1000 मेगावाट के आसपास अभी भी मार्जिन है जहाँ पर लार्ज हाइड्रो प्लांट डेवलप किया जा सकता है। जनरली कहीं भी अगर देखा जाए तो लार्ज हाइड्रो प्लांट अगर डेवलप किया जाता है तो उस केस में जो है स्टेट्स को 12% जो है फ्री पावर प्रोवाइड की जाती है। तो यहाँ पर इसमें एग्जाम्पशन दिया गया है। इस केस में बोला गया कि अगर आप हाइड्रो प्रोजेक्ट स्टेट में डेवलप किया जाता है और उसकी सारी पावर जो स्टेट्स के अंदर ही कंज्यूम की जाती है तो उस केस में कोई भी फ्री पावर जो है स्टेट चार्ज नहीं करेगा। लेकिन अगर आप जो ही आउटसाइड ऑफ स्टेट्स आप पावर पर सेल करेंगे तो उस केस में आपको ट्वेल्व परसेंट जो है फ्री पावर दी जाएगी plus one percent L A D F local area development fund इसको बोला जाता है, वो चार्ज किया जाएगा as per the national hydro power policy. और आपका कंसेशन पीरियड जो है, जो वैलिडिटी है उसको चालीस साल के लिए रह जाएगा after the schedule commissioning date. इसी तरीके से पंप स्टोरेज हाइड्रो जो है उसके लिए क्या बोला गया है कि आज की डेट में देखें मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने जो ऑलरेडी एक कॉन्सेप्ट पेपर निकाला हुआ है कि पंप स्टोरेज को कैसे प्रमोट किया जा सकता है। तो इसमें ये यही बोला जा रहा है कि अगर कोई भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है वाइबिलिटी का फंडिंग सपोर्ट करती है पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट्स लगाने के लिए, वो जो है यहाँ पर अगर स्टेट्स में कोई प्रोजेक्ट डेवलप करता है पंप तो वो एलिजिबल होगा as per the central government और स्टेट गवर्नमेंट जो पॉलिसी होगी उसके हिसाब से। और ये बूट मॉडल पे, बूट मॉडल का मतलब ये है कि build own operate and transfer, मतलब ये जितने साल के लिए आपको मान लीजिए चालीस साल के लिए अगर आप इसको ऑपरेट करेंगे, मतलब आपको बनाएंगे, फिर उसको ओन भी करेंगे, मतलब आप इन्वेस्टमेंट वही करेंगे, फिर ऑपरेट भी आप ही करेंगे, चालीस साल के बाद फिर ये आपको ट्रांसफ़र कर, करना पड़ेगा स्टेट गवर्नमेंट को। लेकिन इसमें ये बोला गया कि ये जो कंसेशन पीरियड है बेसिकली ये मे बी कि तीस साल के लिए और आपको एक्सटेंड किया जा सकता है। तो बूट मॉडल का मतलब ये होता है। स्मॉल हाइड्रो, स्मॉल हाइड्रो भी जो है बोला कि ये भी बूट मॉडल में डेवलप किया जाएगा, मतलब आप build own operate and transfer करेंगे और ये भी कंसेशन पीरियड मतलब चालीस साल के लिए जो है आप चालीस साल के बाद आपको इसको ट्रांसफर करना पड़ेगा। जो डैम टू बेस्ट प्रोजेक्ट है इसके लिए बोला गया कि जो ओ एच पी सी जो है उड़ीसा हाइड्रो पावर कॉर्पोरेशन जो है वो, वो इंडिविजुअल जो है सोलर डेवलपर रहेगी इस टाइप के प्रोजेक्ट्स को डेवलप करने के लिए।
फ्लोटिंग सोलर की भी बात की गई है कि बोला गया कि उड़ीसा में जो है फ्लोटिंग सोलर का काफ़ी अच्छा पोटेंशियल है और अभी तक ऑलरेडी जो है प्री फिजिबिलिटी रिपोर्ट जो है 5000 मेगावाट फ्लोटिंग सोलर का भी बनाया जा चुका है। और इसमें जो कंसर्न जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है जिसके पास जो ये रिजर्वायर का ओनरशिप है वो है डिपार्टमेंट ऑफ वाटर रिसोर्सेज। उनके थ्रू टाई अप करके उनसे लेकर के सोलर जो प्रोजेक्ट है, फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट जो है इसको डेवलप किया जा सकता है। और जो लीज रेंट है बहुत ही नॉमिनल लिया जाएगा, एनुअल जो भी है लीज एनुअल या जो अपफ्रंट जो भी चार्जेज होगा अप्लीकेबल बहुत ही नॉमिनल चार्जेज होगा, बहुत ज़्यादा चार्जेज नहीं होगा। ये भी build own and operate model पर डेवलप किया जाएगा, मतलब बूट मॉडल पर नहीं है, मतलब बिल्ड ओन एंड ऑपरेट, मतलब 25 साल तक के लिए अगर प्रोजेक्ट है तो आप उसके ओनरशिप रहेंगे, उसके बाद आपको इसको डिसमेंटल करना पड़ेगा या फर्दर जो भी अगर पीपीए पीरियड है तो फिर फर्दर एक्सटेंड किया जा सकता है, जो भी उस समय कंडीशन रहेगी, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन रहेगा उस हिसाब से ये किया जाएगा। सोलर पार्क, सोलर पार्क इसमें ये बोला गया है कि मिनिमम जो कैपेसिटी होगी सोलर पार्क डेवलप करने की वो 25 मेगावाट है। और ऑलरेडी मैंने मेरा काफ़ी डिटेल वीडियो एक है सोलर पार्क के ऊपर। सोलर पार्क बेसिकली क्या होता है कि कोई भी अगर हम सोलर प्रोजेक्ट डेवलप करते हैं तो सोलर प्रोजेक्ट डेवलप करने के लिए दो मेजर चैलेंजेज होते हैं, एक होता है लैंड और दूसरी होती है कनेक्टिविटी। तो सोलर पार्क जो है ये बेसिकली दोनों फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, ये जिसको प्लग एंड प्ले मॉडल ही बोलते हैं। इसमें जो सोलर पार्क डेवलपर जो होता है ये लैंड एक्वायर करके फिर सारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करता है। कोई भी प्रोजेक्ट जिसको लगाना है सोलर प्रोजेक्ट सीधे सीधे गया वहाँ पर और प्रोजेक्ट्स लगा दिया और सीधे कनेक्टिविटी मिल जाती है। तो इसमें जो सोलर पार्क डेवलप करने का जो पॉलिसी में प्रोविजन रखा गया कि मिनिमम 25 मेगावाट होना चाहिए। Development by the state public sector undertaking, central public sector undertaking, joint venture या प्राइवेट, मतलब कोई भी कॉम्बिनेशन हो सकता है। ये बिल्ड ओन ऑपरेट मॉडल पर ट्रांसफर मतलब इसको डेवलप किया जाएगा, मतलब आप जो भी सोलर पार्क डेवलप करेगा वो बनाएगा, उसमें इन्वेस्टमेंट वही करेगा और ऑपरेट भी वही करेगा 25 साल के लिए, जो भी जितनी जितने जितने टाइम के लिए पीरियड होगा। The sites will be awarded for the period of thirty years. Site से मतलब ये कि जो भी आपको लैंड इसमें जो अवार्ड की जाएगी दिया जाएगा तीस साल के लिए लीज पर दिया जाएगा। तीस साल का मतलब है कि पच्चीस साल के लिए तो पीपीए पीरियड होता है प्रोजेक्ट्स के लिए, जो कंस्ट्रक्शन पीरियड होता है वो प्लस पच्चीस साल के बाद अगर मान लीजिए पीरियड है तो वो, इसलिए तीस साल का इसमें पीरियड रखा गया है। पाँच साल के लिए और एक्सटेंड किया जा सकता है। ये सोलर पार्क है। और सोलर पार्क बेसिकली मिनिस्ट्री की एक स्कीम भी है, M N R E, ministry of new and renewable energy government of India की एक स्कीम है सोलर पार्क स्कीम, जिसमें कि एम एन आर ई जो है सब्सिडी प्रोवाइड करती है सोलर पार्क डेवलप करने के लिए। इसमें नॉन पार्क जो सोलर प्रोजेक्ट्स है उसके लिए बोला गया कि मिनिमम कैपेसिटी जो है बेसिकली वन मेगावाट है, क्योंकि इससे जो छोटी कैपेसिटी रूफ टॉप कैटेगरी वाली उसमें आ जाती है। तो मिनिमम कैपेसिटी जो है नॉन पार्क सोलर प्रोजेक्ट्स के लिए मिनिमम वन मेगावाट रखा गया है। और ये जो build own and operate model पर ट्रांसफर मतलब किया जाएगा ऑपरेट, मतलब आप खुद ही उसको प्रोजेक्ट लगाएंगे, बनाएंगे और इसको ऑपरेट करेंगे। रूफ टॉप के लिए क्या इसमें प्रोविजन रखा गया, तो बोला कि गवर्नमेंट बिल्डिंग जो है जो गवर्नमेंट बिल्डिंग पर जो सोलर जो रूफटॉप लगाया जाएगा, नेट मीटरिंग या ग्रॉस मीटरिंग अरेंजमेंट में लगाया जाएगा और रेस्को मॉडल पर लगाया जाएगा। तो बेसिकली दो मेजर जो मॉडल होते हैं, एक हो रेस्को मॉडल, एक कैपेक्स मॉडल। रेस्को मॉडल में क्या होता है कि renewable energy service company basically एक डेवलपर जो है इन्वेस्टमेंट करता है और जहाँ पर जो रूफटॉप लगाया जाता है उसके और जो जो रूफटॉप ओनर है उनके बीच में एक म्यूचुअल एग्रीड टैरिफ हो जाता है। उसके बीच में वो प्रोजेक्ट लगा करके उससे टैरिफ जो भी म्यूचुअली एग्रीड जो टैरिफ है उस पर चार्ज करता है वो। और कैपेक्स मॉडल में आपको इन्वेस्टमेंट खुद करना पड़ता है। मीटरिंग अरेंजमेंट की बात करें तो बेसिकली आज के दो या तीन मेजर जो इंपॉर्टेंट है, अगर हम लोग यहाँ इस रिस्पेक्ट में बात करें तो नेट मीटरिंग और ग्रॉस मीटरिंग और नेट बिलिंग का भी कॉन्सेप्ट है। वो कुछ कुछ स्टेट्स में आ भी रहा है, जैसे कि यूपी और महाराष्ट्र जो है वहाँ पर नेट बिलिंग का भी एक कॉन्सेप्ट लाया गया है और मैंने इस पर वीडियो बनाए हुए आप इस पर देख सकते हैं मेरे चैनल पर। डिमांड एग्रीगेशन बाई उरेडा, जो Renewable Energy एजेंसी है उड़ीसा की, वो है Odisha Odisha renewable energy development agency. वो जो है रूफ टॉप प्रोजेक्ट्स लगाने के लिए पूरा डिमांड एग्रीगेट, क्योंकि रूफ टॉप की जो कैपेसिटी होती है बहुत ही कम होती है। तो मान लीजिए कहीं किसी किसी के रूफ पर फिफ्टी किलो वाट लग रहा है, कहीं पर हंड्रेड किलो वाट लग रहा है, कहीं ट्वेंटी किलो वाट लग रहा है, तो इतनी बहुत सारे साइट्स हो जाते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले टेंडर निकालने के लिए एक डिमांड एग्रीगेशन किया जाता है। तो ये डिमांड एग्रीगेट करेगा ओरेडा, उसके बाद फिर फर्दर टेंडर निकालेगा। सिंगल विंडो क्लियरेंसेस और स्टैंडर्ड टाइमलाइंस है, मतलब इस पर्टिकुलर टाइमलाइंस में प्रोजेक्ट लगाने पड़ेंगे। अगर मान लीजिए डिस्कॉम से अगर लेना है, नेट मीटरिंग लगाना है, तो डिस्कॉम भी कंसेंट देता है, तो डिस्कॉम भी विद इन टाइमलाइन आपको डिस्कॉम्स को देना पड़ेगा। Subsidies incentive as per the guidelines of central state government. आज की डेट में जो है सेंट्रल गवर्नमेंट मतलब ministry of new and renewable energy की स्कीम है जिसमें कि रूफ टॉप रेजिडेंशियल सेक्टर पर लगाने के लिए सब्सिडी प्रोवाइड करती है, तो वो सब्सिडी आप इस पर एप्लीकेबल होगी। अगर स्टेट गवर्नमेंट कोई और भी सब्सिडी प्रोविजन लाती है तो वो भी एप्लीकेबल होगा। Solar based EV charging station, तो ईवी चार्जिंग की जो बात की गई, अगर ईवी चार्जिंग के लिए बेसिकली पावर की रिक्वायरमेंट होती है, तो वो जो पावर जो है अगर सोलर से आएगा तो उसके लिए क्या इसमें प्रोविजन रखा गया है। तो जो solar power for EV charging under the non solar power का रूफ टॉप कैटेगरी, जो चार्जिंग के लिए जो जो पावर की रिक्वायरमेंट होगी, अगर वो पावर सोलर से मिलेगी तो वो जो सोलर जो प्रोजेक्ट है वो बेसिकली नॉन पार्क सोलर के कैटेगरी के अंदर आएगा और रूफ टॉप कैटेगरी के अंदर आ सकता है। इसमें जो solar installation for EV charging and government land shall be eligible, अगर गवर्नमेंट लैंड पर अगर ईवी चार्जिंग हो रही है, सोलर इंस्टॉलेशन है, उस केस में जो है जो लैंड लीज जो पेमेंट होगी उसमें फिफ्टी परसेंट आपको कंसेशन दिया जाएगा, लेकिन ये लिमिटेड कैपेसिटी के लिए फर्स्ट फिफ्टी मेगावाट के लिए ही है ये। सोलर सिटी का भी जो रखा गया, सोलर सिटी इंडस्ट्रियल स्टेट, इसमें ये बोला गया है कि अगर आप सोलर सिटी किसी सिटीज़ को डेवलप करना है तो उसमें जो डीपीआर बनाने की जो कॉस्ट है वो उसके लिए सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा, डीपीआर के लिए कॉस्ट दिया गया है। फर्दर डीपीआर में क्या आउटकम निकल के आता है वो डिपेंड्स ऑन the किस पॉलिसी के अंतर्गत या किस स्कीम के अंतर्गत वहाँ प्रोजेक्ट लगाए जाएंगे। विंड की बात की जा रही है तो विंड में ये बोला गया है कि चूंकि मैक्सिमम आज के डेट में अगर Renewable Energy की बात करें तो देखा है कि बिडिंग रूट्स में ही प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, खासकर सोलर में और विंड में भी लग रहे हैं। लेकिन विंड में ये बोला कि विंड को प्रमोट करने के लिए जो है बिडिंग रूट में नहीं जाएगा, इसमें जो है <coughs> allotment and development of wind power plant जो है first come first serve basis पे किया जाएगा, subject to consent of the population in the vicinity of the project. दूसरा ये बोला गया कि जो भी कोई डेवलपर है, जो कोई जो इंटिटी है, उसके लिए मैक्सिमम जो 50 मेगावाट का आपको अलॉट किया जाएगा up to a cumulative capacity 500 megawatt. और जो रिस्ट्रिक्शन है 50 मेगावाट का, ये जो है अगर state public sector undertaking company है या सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, उन पर ही एप्लीकेबल नहीं होगा, या कोई उनकी ज्वाइंट वेंचर कंपनी आपस में अगर, अगर स्टेट पब्लिक सेक्टर और सेंट्रल पब्लिक सेक्टर की अगर आपस में ज्वाइंट वेंचर कंपनी बनती है या स्टेट्स कंपनीज के अंतर्गत कोई ज्वाइंट वेंचर कंपनी बनती है तो उस पर एप्लीकेबल नहीं होगा, उसको 50 मेगावाट से ज़्यादा कैपेसिटी भी एलोकेट की जा सकती है। जैसा कि मैंने बताया कि जो विंड है, आ, मतलब सोलर है बेसिकली बीडिंग के थ्रू जो टैरिफ जो डिसाइड होता है बीडिंग के थ्रू डिसाइड होता है, तो इसमें बोला गया कि नहीं, इसमें जो रेगुलेटर है जेनेरिक टैरिफ इसमें डिसाइड किया जाएगा और जेनेरिक टैरिफ जो है रेगुलेटर डिसाइड करेगा, वो तब कब तक एप्लीकेबल होगा जेनेरिक टैरिफ। टैरिफ तो एप्लीकेबल 25 ईयर्स के लिए होगा, लेकिन ये कब तक का जेनेरिक टैरिफ डिसाइड करेगा स्टेट रेगुलेटर, वो थर्टी फर्स्ट मार्च 2028 तक का टाइम दिया गया है, जिसमें build own and operate model पर ट्रांसफर किया जाएगा, जिसमें डेवलपर जो अगर विंड प्रोजेक्ट लगाना है तो बनाएगा, इन्वेस्टमेंट भी करेगा और ऑपरेट भी करेगा। बायोमास, बायोमास के लिए बोला गया है कि इसमें भी सेम वही है, स्टेट रेगुलेटर जो है जेनेरिक टैरिफ डिसाइड करेगा और बिड्स उसी पर इनवाइट की जाएगी। डिस्काउंट मतलब ये कि मान लीजिए अगर बायोमास से जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है उसका टैरिफ फॉर एग्जांपल अगर स्टेट रेगुलेटर ने डिसाइड किया maximum ceiling five rupees per unit, तो फाइव रुपीज़ पर यूनिट पर बिडिंग होगी, मतलब ये मैक्सिमम सीलिंग होगी। कोई ऑफर करता है फोर पॉइंट फाइव रुपीज़ पर तो उसको फिर अवार्ड कर दिया जाएगा। तो इसको बोलते हैं discount on generic tariff determined by regulator. ये भी build own and operate model पर किया जाएगा, इसमें इन्वेस्टमेंट किया जाएगा और ऑपरेट करेंगे। <coughs> Waste to energy, waste to energy के लिए बोला गया कि जो अर्बन लोकल बॉडीज हैं वो जो है प्रोजेक्ट साइट आइडेंटिफाई करेंगे और इसको जो है अपनी वेबसाइट पर सर इसको पब्लिसाइज किया जाएगा। इसमें जो वेस्ट टू एनर्जी प्लांट लगाए जाएंगे, जो भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी हंड्रेड परसेंट जो है जो डिस्कॉम है उसको परचेस करेगा और जो टैरिफ जो होगा वो स्टेट रेगुलेटर डिसाइड करेगा। इसमें ग्रीन हाइड्रोजन और ग्रीन अमोनिया की भी बात की गई इस पॉलिसी के अंतर्गत। इसको प्रमोट करने के लिए स्टेट गवर्नमेंट क्या कर रही है, तो देख रहे हैं ग्रिडको और जो डिस्कॉम है, बेसिकली ग्रीन हाइड्रोजन और ग्रीन अमोनिया का मतलब क्या है कि जो हाइड्रोजन जो है अगर प्रोड्यूस किया जा रहा है with the help of renewable energy, that is the green hydrogen. ये सेम वैसे ही अगर अमोनिया प्रोड्यूस किया जा रहा है with the help of renewable energy, जो पावर की जो रिक्वायरमेंट है अगर रिन्यूएबल एनर्जी है तो that is the green ammonia. उस जो ग्रीन हाइड्रोजन और ग्रीन अमोनिया में जो आर ई पावर की जो रिक्वायरमेंट होगी उसके लिए बोला गया है कि जो, जो स्टेट डिस्कॉम है या जो ग्रिडको है वो बेसिकली जो भी जो कॉस्ट आ रही है टैरिफ प्लस उसमें सब कुछ मार्जिन लेकर के वो जो रेगुलेटर डिसाइड करेगा क्या होगा। मतलब एक तरह से आप एक इंसेंटिवाइज करने की कोशिश कर रहा है स्टेट।
और इसके लिए एक अलग से सेपरेट पॉलिसी लाई जाएगी स्टेट वाइज जो है ग्रीन हाइड्रोजन ग्रीन अमोनिया को प्रमोट करने के लिए सेपरेट पॉलिसी लाई जाएगी। बैंकिंग बैंकिंग मतलब आप ऐसे समझ सकते हैं कि मान लीजिए कोई ओपन एक्सेस कंज्यूमर है या कोई रूफ टॉप कंज्यूमर है तो कभी कभी क्या होता है कि जितनी हमारी रिक्वायरमेंट होती है उससे ज़्यादा जनरेशन हो जाती है तो वो जनरेशन जो है फिर ग्रिड में देनी पड़ती है, फिर फर्दर से जब हमारी रिक्वायरमेंट होती है तो हम ग्रिड से ले लेते हैं। तो जो ग्रिड उतने टाइम के लिए क्या होता है कि उस एनर्जी को अपने पास रखता है, इसलिए उसको बैंकिंग बोलते हैं। तो इसमें जो है ओपन एक्सेस और कैप्टिव कंज्यूमर है उनके लिए जो है बैंकिंग प्रोवाइड की जा रही है। और ये जो बैंकिंग जो प्रोविजन है बेसिकली मंथली बेसिस पे, मंथली बेसिस का मतलब ये है कि जो सेट ऑफ है बेसिकली मंथली बेसिस पे होगा। मंथ के बाद जो अगर एक्सेस जो भी होगा पावर जो है वो नल एंड वाइड हो जाएगा। तो मतलब आपको हर मंथ मंथ बेसिस पे जो है इसकी बैंकिंग का प्रोविजन किया जाएगा। जो पीक आवर्स है उस केस में बैंकिंग अलाउड नहीं है और जो चार्जेज होंगे, जो बैंकिंग चार्जेज हैं वो रेगुलेटर डिसाइड करेगा। और इसके लिए जो है ओपन एक्सेस जो जो है वो जो रेगुलेटर है may frame suitable regulation for intra state banking to facilitate open access R E power. तो ओपन एक्सेस के थ्रू जो है इसमें बैंकिंग के लिए स्टेट रेगुलेटर को बोला गया कि आप सूटेबल रेगुलेशन बनाइए। Establishment of an R E research institutes जो है एक R E research institutes setup किया जाएगा with the help or with or with in the collaboration with international development agencies, national और international research institutes, central public sector जो है उसके थ्रू जो है सो that कि जो एग्जिस्टिंग आर ई टेक्नोलॉजी है उसमें नई क्या लाया जा सकता है उस चीज़ को प्रमोट करने के लिए जो इंस्टीट्यूट्स इस्टेब्लिश किया जाएगा। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। Formation of renewable energy fund जो है बेसिकली जो है floating solar projects, pump storage और बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम को प्रमोट करने के लिए वीजीएफ प्रोवाइड किया जाएगा। ग्रीन टैरिफ का इसमें जो कॉन्सेप्ट दिया गया है, बोला गया कि जो स्टेट रेगुलेटर है, कोई भी कंज्यूमर अगर चाहता है कि मेरे को पूरी पूरी रिन्यूएबल एनर्जी चाहिए तो उसके लिए एक स्पेसिफिक जो है ग्रीन टैरिफ डिसाइड करेगा। राउंड द क्लॉक और hydro renewable energy power project जो है स्टेट गवर्नमेंट जो है एक स्पेशल इंसेंटिव प्रोवाइड कर सकता है केस टू केस बेसिस पर राउंड द क्लॉक जो रिन्यूएबल एनर्जी को प्रमोट करने के लिए। R E power projects with storage system, her state government, आप जस्ट आपने देखा होगा कि यूपी में भी जस्ट एक इंसेंटिव प्रोवाइड किया जा रहा है स्टोरेज प्रोजेक्ट्स के लिए। तो क्योंकि क्या है कि रिन्यूएबल एनर्जी के साथ साथ एक ड्रॉबैक या बोल सकते हैं चैलेंजेज है जो है कि इंटरमिटेंसी ऑफ पावर। अगर सोलर अगर आया तो केवल दिन दिन में ही रहता है, विंड जो है और भी बहुत ज़्यादा इंटरमिटेंट है, तो इस इंटरमिटेंसी को दूर करने के लिए स्टोरेज का कॉन्सेप्ट लाया जा रहा है। तो इसलिए R E power project with storage system है, उस केस में बैटरी एनर्जी स्टोरेज और वीजीएफ जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा जब सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट की जो पॉलिसी होगी उस हिसाब से। मिनी माइक्रो ग्रिड ग्रिड को भी प्रमोट किया जाएगा। इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग को अगर अगर है तो जो इंसेंटिव है स्टेट गवर्नमेंट को उसके हिसाब से दिया जाएगा, अगर यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट सेटअप किया जा रहा है तो।
Electric vehicles and associated infrastructure, इस चीज़ को क्या, कैसे प्रमोट किया जा रहा है, तो कोई भी जो है no cross subsidy surcharge and wheeling charges shall be levied on purchase of power by the EV charging stations through open access from renewable energy sources plants located in Odisha for ten years. दस साल के लिए कोई भी आपको क्रॉस सब्सिडी सरचार्ज नहीं लेगा, व्हीलिंग चार्जेस नहीं लेगा, अगर आप ईवी चार्जिंग स्टेशन के लिए पावर ओपन एक्सेस के थ्रू ले रहे हैं तो। और ईवी मैन्युफैक्चरर्स को भी जो है इंसेंटिव प्रोवाइड किया जाएगा। RPO trajectory to be determined by OERC, जो रिन्यूअल परचेज ऑब्लिगेशन जो ट्रेजेक्ट्री है, बेसिकली आरपीओ क्या होता है कि जो ऑब्लिगेटेड एंटिटी जिसमें कि mainly discoms, open access consumers और कैप्टिव कंज्यूमर्स हैं, उनको मैंडेटरी होता है कि जो टोटल कंजम्पशन है उसका कुछ सर्टेन परसेंटेज जो आपको रिन्यूअल परचेज के थ्रू लेना पड़ता है। तो वो कितना परसेंटेज होता है वो बेसिकली स्टेट रेगुलेटर डिसाइड करता है, जिसको बोलते हैं रिन्यूअल परचेज ऑब्लिगेशन, जिसमें कि मेनली सोलर, विंड और, और भी जो, जो रिन्यूएबल एनर्जी है उनके लिए मैंडेट किया जाता है। तो अभी मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने जुलाई ट्वेंटी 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 टू में एक ट्रेजेक्ट्री इशू किया था, तो इसमें ये बोला गया कि जो स्टेट रेगुलेटर जो है, जो मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने जो RPO obligation and energy storage obligation twenty nine thirty तक जो ट्रेजेक्ट्री दिया है उसको फॉलो करेगा और इसको नोटिफाई करेगा। नोडल एजेंसी बहुत ही क्लियरली डिफाइन नहीं किया गया, इसमें बोला गया है कि जो डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी जो है वो नोडल एजेंसी डेजिग्नेट करेगा। तो मेनली ये हो सकता है कि जो वहाँ की जो, जो रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी है उड़ीसा जो है O E R C, UREDA, Odisha renewable energy development agency में भी उसको डेजिग्नेट किया जाता है, बट इसमें क्लियरली डिफाइन नहीं किया गया। इसमें बोला है कि बाद में डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी जो है वो नोडल एजेंसी जो है डिप्यूट करेगा। प्रोजेक्ट अप्रूवल कमेटी, तो एक तो प्रोजेक्ट अप्रूवल कमेटी को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, एक तो सिंगल विंडो कमेटी बनाया गया, एक, एक बनाया गया प्रोजेक्ट अप्रूवल कमेटी। तो जो सिंगल विंडो कमेटी जो है ये जो है under the chairmanship of secretary जो है डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी उनके चेयरमैनशिप में बनाया गया है। और जो प्रोजेक्ट अप्रूवल कमेटी की कमेटी जो है उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, अप टू फिफ्टी मेगावाट, फिफ्टी से टू हंड्रेड मेगावाट और मोर देन टू हंड्रेड मेगावाट। जो अप टू फिफ्टी मेगावाट है वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी एनर्जी जो है उनके चेयरमैनशिप में कमेटी हेड करेगी। जो 50 से 200 मेगावाट के प्रोजेक्ट्स हैं वो चीफ सेक्रेटरी उसको हेड करेंगे, और 200 से ज़्यादा मेगावाट के प्रोजेक्ट अगर वहाँ से अप्रूवल चाहिए तो कैबिनेट में जाएगा, कैबिनेट कमेटी अप्रूव करेगी। Policy advocacy and vision group, the government shall constitute a policy advocacy and vision group to act as a think tank and key adviser on the diverse policy related issues. और जो एक्सपेक्टेड कैपेसिटी कितना इसमें आ सकती है, जो इस पॉलिसी में जो टारगेट रखा गया है और आरपीओ ट्रेजेक्ट्री उस, उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये टेंटेटिव कैपेसिटी है, इसमें टारगेट नहीं रखा गया, लेकिन ये बोला गया कि to meet the new RPO trajectory the cumulative estimated capacity addition required by discom and industries till financial year twenty twenty nine thirty as follow. तो क्या क्या एडिशनल रिक्वायरमेंट है, जितनी एग्जिस्टिंग आर ई कैपेसिटी है उसके बियॉन्ड कैपेसिटी की बात कर रहे हैं। तो अगर हम विंड की बात करें तो विंड जो है डिस्कॉम ये बोला कि 900 मेगावाट तक कैपेसिटी डिस्कॉम को लेना पड़ेगा और कैप्टिव के लिए 2600 मेगावाट की रिक्वायरमेंट, तो टोटल thirty five hundred additional जो विंड की कैपेसिटी आ सकती है।
सेम अगर हाइड्रो की बात करें तो डिस्कॉम जो है 300 मेगावाट की रिक्वायरमेंट पड़ेगी और कैप्टिव ओपन एक्सेस को 900 मेगावाट, तो टोटल जो 1200 मेगावाट को टाई अप करना पड़ेगा हाइड्रो के लिए। और अदर्स में जो है जिसमें कि सोलर और भी बहुत सारे बायोमास और ये सब जो कैटेगरी है, तो डिस्कॉम को 4500 मेगावाट और कैप्टिव ओपन एक्सेस के लिए 12,500 मेगावाट, टोटल जो कि 17,000 मेगावाट। कैप्टिव और ओपन एक्सेस में इसलिए जरूरत है कि जो उड़ीसा में जो है काफ़ी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज है, इसलिए वहाँ पर उनको ज़रूरत ज़्यादा पड़ जाएगी आरपीओ कंप्लायंस फुलफिल करने के लिए। तो टोटल जो Renewable Energy का टारगेट रखा गया है वो है आपका विंड में 3500 मेगावाट, हाइड्रो में 1200 मेगावाट, अदर्स में 17,000 मेगावाट, जो कि टोटल होती है क्यूमुलेटिव 21,700 मेगावाट। मतलब ये एडिशनल कैपेसिटी है, जो प्रेजेंट कैपेसिटी है उसके बियॉन्ड जो है कैपेसिटी फाइनेंशियल ईयर 30 तक ये टारगेट किया जा रहा है, ये कितनी कैपेसिटी आ जाएगी। तो होप दोस्तों ये जो उड़ीसा के ऊपर जो मेरी Renewable Energy Policy जो 2022 है आपको पसंद आया होगा, जो मेरा अपडेट है। अगर आपको सही लगा होगा तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, जय हिंद।